अजकल जंगली जानवरों से फसलों की सुरक्षा करना काफी कटीन होता जा रहा है। उनकी फसलों को नुकसान पहुचाया जाता है जिसमें बंदर, हीरन, जंगली सूवर ए निलगाय का समावेश है जंगली जानोर की रोक्थाम के लिए और उनसे फसलों की सुरक्षा के लिए कई साधन उपयोग में लाए जाते हैं जिसमें प्रमुक रूप से सोलर फेसिंग म विन ड्रमर का उपयोग किसानों द्वारा किया जाता है इन उपायों से किसान कुछ हद तो अपनी फसलों को बचा सकते हैं किन्तु इनके दुश परिणाम भी सामने आये हैं जैसे इन फेसिंग के संपत में आने से कई जानोरों की मृत्यू भी हो जाती है और ये उपाय Human Wildlife Conflict Monitoring Activity के अनुसार पाया गया है कि जंगली जानोरों द्वारा पहुचाया गया नुकसान ये रात के समय में ही होता है और मुख्य तह बंदर, जंगली सूवर, हीरन इसमें शामिल है हम आज इक डिवाइस Crop Guard को इंट्रोड्यूस करना चाहते है जो किसानों को उनकी फसल बचाने में मदद करे और साथ ही जिसके उप्योग से Wildlife Means जंगली जानोरों को भी नुकसान ना पहुचे Crop Guard में एक Night Sensor इंस्टॉल्ड है जो रात होते ही Crop Guard को आउन कर देता है और सुबह होते ही Crop Guard को बंद भी कर देता है जिसके कारण रात में होने वाले जंगली जानोरों दौरा फसल को नुकसान रोक सके और फसलों को सुरक्षित रखा जा सके अगर किसी जगह दीन में भी जानोरों दौरा फसल को नुकसान पहुचाया जा रहा हो तो Night Sensor का Switch Off करके दीन में भी Crop Guard को एक्टिव रखा जा सकता है Crop Guard में एक कंट्रोलर इंस्टॉल किया गया है जो हर 15-20 मिनट में Crop Guard को 4-5 मिनट तक एक्टिव कर देता है ताकि जानवर खेत में प्रवेशना कर सके Crop Guard को खेत में इंस्टॉल करना काफी आसान है ये Domestic Electric Connection जैसे 220V AC पर ऑपरेट हो जाता है और इस मशीन को हम किसी भी पोल पर आसानी से इंस्टॉल कर सकते हैं अगर आप Crop Guard अपने खेत में लगा कर जंगली जानवरों से अपने फसल की सुरक्षा करना चाहते हो तो आप हमें contact कर सकते हो